नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel SHIKSHA SAKHA पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अच्छे से होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा चार झिलमिल पाठ्य पुस्तक की पाठ नौ, जिसका नाम है सुनो सबकी करो मन की। इस वीडियो में हम इस पाठ को पढ़ेंगे, इसके प्रश्न और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको पाठ आठ गौरव गाथा और झंडा गायन पाठ का सार, प्रश्न अभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करवाए थे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो चलिए पाठ की शुरुआत करते हैं। पाठ नौ, सुनो सबकी करो मन की। फूलपुर गांव में सुखराम नाम का व्यापारी रहता था। धनीराम उसका इकलौता बेटा था। सुखराम ने धनीराम को पहली बार अनाज मंडी भेजा। पिता ने चलते समय समझाया, बेटा व्यापार में दो पैसे का लाभ भी बहुत होता है, इसलिए भाव ताव करके अनाज खरीदना, समझदार आदमी की सलाह सुनना पर करना अपनी समझ से, दिन डूबने पर घर आ जाना। दो खाली बोरे लेकर वह घर से चला। अनाज की मंडी दूर एक गांव में थी, इसलिए धनीराम घोड़े पर सवार होकर गया। कोई घंटे भर में मंडी पहुंच गया। अनाज की कई दुकानें देखी, एक जगह सौदा पट गया। उसने एक बोरा गेहूं तुलवा लिया, फिर बाजार की सैर की। धीरे धीरे दोपहर हो गई। धनीराम वापस आया और गेहूं का बोरा घोड़े की पीठ पर लाद कर ले चला। बोरा लदा होने से घोड़े की पीठ पर बैठने के लिए जगह नहीं बची, इसलिए वह पैदल चलने लगा। रास्ते में मिल गए लाल बुजक्कड़। वह सिर पर लाल पगड़ी बांधे अपने शिष्यों के साथ एक पेड़ के नीचे धूनी रमाए बैठे थे। धनीराम को देखकर वे हंसने लगे। धनीराम को गुस्सा आ गया। उसने कहा, तुम लोग मुझे देखकर क्यों हंस रहे हो? क्योंकि तुम मूर्ख हो। एक शिष्य ने कहा, मैं मूर्ख हूँ? तुम लोग मुझे? ऐसा कहकर धनीराम उनसे लड़ने को तैयार हो गया। ठहरो ठहरो, मैं समझाता हूँ, दूसरे शिष्य ने धनीराम को शांत करते हुए कहा। बात यह है, जब तुम्हारे पास घोड़ा है तो पैदल चलना मूर्खता की बात है या नहीं? अजीब बात करते हो, देखते नहीं घोड़े की पीठ पर गेहूं लदा है, मैं कैसे बैठूं? धनीराम ने कहा। हाँ, यह हुई ना बात, शिष्य ने कहा। मैं कैसे बैठूं का जवाब देंगे हमारे उस्ताद लाल बुजक्कड़, आओ उनसे पूछते हैं। अब वे सब लाल बुजक्कड़ के पास आए। उन्होंने धनीराम की समस्या बताई। लाल बुजक्कड़ सुनकर पहले तो गंभीर हो गए, फिर मुस्कुराने लगे। इतनी छोटी सी बात, अभी हल किए देता हूँ समस्या को। लाल बुजक्कड़ ने कहा, बोरे में क्या है? गेहूं, धनीराम ने कहा।
गेहूँ जितने वजन के पत्थर दूसरे बोरे में भरो, फिर दोनों बोरे घोड़े के दोनों ओर लटका दो। वजन बराबर हो जाएगा, घोड़े की पीठ भी खाली हो जाएगी और तुम बैठकर जा सकोगे। यह हुई ना अकल की बात, शिष्यों ने एक स्वर में कहा। धनीराम ने सोचा, यह समझदार आदमी है, इसकी बात माननी चाहिए। उधर लाल बुजक्कड़ आगे बढ़ गए। धनीराम ने एक बोरे में पत्थर भरे और उसे एक और लटकाकर गेहूँ का बोरा दूसरी तरफ कर दिया। उसके मन में विचार आया कि दिन डूबने से पहले घर पहुँचना है, पैदल चलना तो मूर्खता है। वह घोड़े की पीठ पर बैठ गया। उसके बैठते ही घोड़ा गिर पड़ा। आसपास के लोग मदद के लिए दौड़ पड़े। धनीराम के हाथ पैर छिल गए। उन्होंने बड़ी मुश्किल से घोड़े और धनीराम को उठाया। बोरे में पत्थर भरे देखे तो वो धनीराम को डांटने लगे, अजीब मूर्ख हो, इतना वजन घोड़े पर लाद कर चलते हो, बेचारे जानवर पर जरा भी दया नहीं आई। तुम लोग भी मुझे मूर्ख कहते हो। धनीराम परेशान होकर बोला, हाँ हाँ तुम मूर्ख हो, नहीं तो बोरे में पत्थर क्यों भरते? गेहूँ का वजन बराबर करने के लिए भरे हैं। यह मुझे लाल पगड़ी वाले बुजुर्ग ने सिखाया था। जैसा उन्होंने कहा वैसा मैंने किया। तो तुम्हें मूर्ख लाल बुजक्कड़ मिला था? वह तो मूर्ख है ही, तुम भी मूर्ख बन गए। सच में मूर्ख बन गए। मैंने सोचा सियाने और ज्ञानी दिखते हैं तो मैंने उनकी बात मान ली। लोगों ने धनीराम को समझाया, पत्थर लादने के बजाय गेहूँ को दो हिस्सों में करके बोरे में भर लेते, दोनों बोरे लटका लेते, वजन भी नहीं बढ़ता और तुम बैठकर भी आ जाते, कुछ अपनी समझ भी लगाई होती। धनीराम को लगा वह सच मूर्ख मूर्ख बन गया। उसने तुरंत पत्थर फेंके, आधा गेहूँ दूसरे बोरे में भरकर दोनों ओर बोरे लटका दिए। अब ज्यों ही वह घोड़े की पीठ पर चढ़ा त्यों ही घोड़ा सरपट भाग चला। शाम होने से पहले वह घर भी पहुँच गया। वह मन ही मन सोच रहा था, बड़े बुजुर्ग ठीक ही कहते हैं, सुनो सबकी करो मन की। अब मैंने निश्चय कर लिया है कि सुनूँगा सभी की, पर करूँगा अपनी समझ से अपने मन की। तो यहाँ पर हमारा ये पाठ पूरा हो गया है। अब हम इसके प्रश्न अभ्यास करेंगे। तो सबसे पहले हम शब्दों के अर्थों को जानेंगे। अनाज, इसका अर्थ है अन्न। उस्ताद का अर्थ है गुरु या शिक्षक। लादा यानी लादना। व्यापारी, इसका अर्थ है खरीदने बेचने का काम करने वाला। शिष्य का अर्थ है चेला, विद्यार्थी। समस्या, इसका अर्थ है कठिनाई। हल, इसका अर्थ है निदान। प्रश्न दो, कहानी से। पहला प्रश्न है, पिता ने धनीराम को मंडी जाते समय क्या समझाया? इसका उत्तर है, पिता ने धनीराम को समझाया कि व्यापार में दो पैसे का लाभ भी बहुत होता है, इसलिए भाव करके ही अनाज खरीदना। खैर, लाल बुजक्कड़ ने धनीराम को क्या सलाह दी? इसका उत्तर है, लाल बुजक्कड़ ने गेहूँ के बराबर वजन का पत्थर दूसरे बोरे में भरकर दूसरी तरफ लटकाने की सलाह दी।
ग, धनीराम पैदल क्यों चलने लगा? इसका उत्तर है, धनीराम ने घोड़े की पीठ पर गेहूँ का बोरा रख लिया था, इसलिए वह पैदल चलने लगा। घ, धनीराम बुजक्कड़ के शिष्यों से लड़ने को तैयार क्यों हो गया? इसका उत्तर है, धनीराम बुजक्कड़ के शिष्यों से लड़ने को इसलिए तैयार हो गया क्योंकि वे उसे मूर्ख कह रहे थे, उसकी हँसी उड़ा रहे थे। अड़े, अंत में धनीराम किस नतीजे पर पहुँचा? इसका उत्तर है, अंत में धनीराम इस नतीजे पर पहुँचा कि सुनो सबकी, करो अपने मन की। प्रश्न छः, यह हुई ना अकल की बात, बुजक्कड़ के शिष्यों ने ऐसा क्यों कहा? इसका उत्तर है, धनीराम ने उनकी मूर्खता वाली बात मान ली, इसलिए उन्होंने ऐसा कहा। आगे है प्रश्न तीन, आपकी बात। धनीराम ने अनाज खरीदने के बाद बाजार की सैर की। आपने कभी अपने नज़दीक बाजार में गए होंगे तो बताएँ किस दिन गए? मंगलवार को लिखा है यहाँ पर मैंने। किसके साथ गए? पिता के साथ। क्या साथ लेकर गए? थैला। क्या क्या देखा? दुकानें, मोटर गाड़ियाँ। क्या क्या पसंद किया? खिलौनों की दुकानें। क्या क्या खरीदा? पुस्तकें, खिलौने, सामान। और क्या लाना भूल गए? घर का कुछ सामान। आप यहाँ पर अपना जो आपका एक्सपीरियंस है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। प्रश्न चार, पाठ से आगे। क्या सुखराम ने अपने बेटे धनीराम को अनाज लेने मंडी भेजा। यदि आपको भी नीचे दिए गए काम करने को कहा जाए तो आप कहाँ जाएँगे? पत्र डालने, तो पत्र डालने हम डाकघर जाएँगे। दवाई लाने दवाइयों की दुकान पर जाएँगे। पैसे जमा करवाने बैंक जाएँगे। बिजली का बिल भरने बिजली कार्यालय जाएँगे। राशन लाने डिपो जाएँगे। सब्जी खरीदने सब्जी मंडी जाएँगे। पढ़ने विद्यालय जाएँगे। खेलने खेल के मैदान में जाएँगे और घूमने पार्क में जाएँगे। प्रश्न पाँच, भाषा की बात। क्या धीरे धीरे दोपहर हो गई। इस वाक्य में दोपहरों के समूह के लिए दोपहर शब्द का प्रयोग किया गया है। बताइए नीचे दिए गए वाक्यांशों के लिए किस शब्द का प्रयोग होगा? शब्द दिए गए हैं त्रिभुज, चौमासा, दशक, पंचवटी, सप्ताह, नवरात्र। चार राहों का समूह, इसे कहेंगे चौराहा। दस वर्षों का समूह दशक। चार मासों का समूह चौमासा। पाँच वट वृक्षों का समूह पंचवटी। सात दिनों का समूह सप्ताह। तीन भुजाओं का समूह त्रिभुज। नौ रातों का समूह नवरात्र। फूलपुर गांव में सुखराम नाम का एक व्यापारी रहता था। इस वाक्य में बीते हुए समय में कार्य के संपन्न होने का बोध होता है, अतः यह भूतकाल है। पाठ में आए भूतकाल से संबंधित कोई पाँच वाक्य छांटकर लिखें।
तो भूतकाल के पांच वाक्य हैं। फूलपुर गांव में सुखराम नाम का व्यापारी रहता था। नंबर दो, धनीराम उसका इकलौता बेटा था। नंबर तीन, अनाज की कई दुकानें देखीं। नंबर चार, एक जगह सौदा पट गया। नंबर पाँच, धनीराम ने कहा। धीरे धीरे दोपहर हो गई। इस वाक्य में धीरे शब्द का प्रयोग दो बार हुआ है। ऐसे शब्दों को युग्म कहते हैं। दिए गए युग्म शब्दों से वाक्य बनाकर लिखें। कब कब, तुम कब कब खेलते हो, ये वाक्य बनेगा। जल्दी जल्दी, घोड़ा जल्दी जल्दी चलता है। चलते चलते, मैं चलते चलते थक गया। साथ साथ, हम साथ साथ हैं। कभी कभी, मामा कभी कभी आते हैं। बैठे बैठे, वह घर बैठे बैठे सो गया। घ, इन्हें क्या कहते हैं जहाँ घोड़ों को बांधा जाता है? इसको कहेंगे घुड़शाला। जो घोड़े पर सवारी करता है उसे कहेंगे घुड़सवार। अड़े, लाल बुजक्कड़ आगे बढ़ गए। इस वाक्य में बुजक्कड़ शब्द बूझ जमा अक्कड़ यानी प्रत्यय के जोड़ से बना है। कुछ प्रत्यय जोड़कर आप भी नए शब्द बनाएं। जैसे भूल जमा अक्कड़ ये बनेगा भुलक्कड़, घूम जमा अक्कड़ ये बनेगा घुमक्कड़, समझदार ये बन जाएगा समझदार, तमीज़ जमादार ये बन जाएगा तमीज़दार, धारदार ये बन जाएगा धारदार, धन जमावान धनवान, गाड़ी जमावान गाड़ीवान, दया जमावान दयावान। तो हमारे यहाँ पर प्रश्न अभ्यास ये पूरे हो गए हैं। अब हम इसके बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। पहला प्रश्न है, सुनो सबकी करो मन की नामक पाठ में व्यापारी कौन था? क सुखराम, ख धनीराम, ग लाल भुजक्कड़, घ रामफल। इसका सही उत्तर है क सुखराम। प्रश्न दो, सुनो सबकी करो मन की पाठ में सुखराम नामक व्यापारी इनमें से कौन से गांव में रहता था? क मूसेपुर, ख फूलदार, ग फूलपुर, घ गुलाबपुर। इसका सही उत्तर है ग फूलपुर। प्रश्न तीन, पाठ में सुखराम नामक व्यापारी का एक इकलौता बेटा था, इनमें से उसका नाम पहचानिए। क गरीब राम, ख अमीर चंद, ग धनी राम, घ फक्कड़नाथ। इसका सही उत्तर है ग धनी राम। प्रश्न चार, पाठ के अनुसार सुखराम नाम के व्यापारी ने अपने बेटे को पहली बार कहाँ भेजा? क अनाज मंडी, ख सब्जी मंडी, ग पड़ोस के गांव, घ जमींदार के पास। इसका सही उत्तर है क अनाज मंडी। प्रश्न पाँच, पाठ में सुखराम ने अपने बेटे धनीराम से कहा कि वह दिन डूबने से पहले घर आ जाना। इसमें दिन डूबना शब्द का सही अर्थ निम्न में से क्या होगा? क सुबह होना, ख शाम होना, ग रात होना, घ भोर होना। इसका सही उत्तर है ख शाम होना। प्रश्न छः, धनीराम व्यापार के लिए चला तो वह कितने खाली बोरे लेकर चला था? क दो, ख तीन, ग एक, घ चार। इसका सही उत्तर है क दो।
प्रश्न सात, धनीराम व्यापार के लिए चला तो वह किस साधन से गया? क साइकिल, ख पैदल, ग घोड़ा, घ बैलगाड़ी। इसका सही उत्तर है ग घोड़ा। प्रश्न आठ, पाठ के अनुसार धनीराम को अनाज मंडी पहुंचने में कितना समय लगा? क लगभग एक घंटा, ख आधा घंटा। प्रश्न नौ, पाठ के अनुसार धनीराम ने मंडी से क्या खरीदा? क सरसों, ख मक्का, ग बाजरा, घ गेहूं। इसका सही उत्तर है घ गेहूं। प्रश्न दस, पाठ के अनुसार धनीराम ने कितने बोरे गेहूं खरीदा? क एक बोरा, ख दो बोरा, ग आधा बोरा, घ लिया ही नहीं। इसका सही उत्तर है क एक बोरा। प्रश्न ग्यारह, पाठ के अनुसार अपने शिष्यों के साथ एक पेड़ के नीचे धूनी रमाए बैठे बाबा का नाम इनमें से क्या था? क पगड़ी वाला बाबा, ख भूल भुलक्कड़, ग दाढ़ी वाला बाबा, घ लाल बुजक्कड़। इसका सही उत्तर है घ लाल बुजक्कड़। प्रश्न बारह, पाठ के अनुसार पगड़ी वाले बाबा की पगड़ी का रंग इनमें से कैसा है? क हरा, ख पीला, ग नीला, घ लाल। इसका सही उत्तर है घ लाल। प्रश्न तेरह, पाठ के अनुसार लाल बुजक्कड़ बाबा ने धनीराम को खाली बोरे में इनमें से क्या भरने को कहा? क पत्थर, ख कोयला, ग कपास, घ हीरे जवाहरात। इसका सही उत्तर है क पत्थर। प्रश्न चौदह, पाठ के अनुसार धनीराम घोड़े सहित धड़ाम से गिरा क्योंकि क घोड़ा बीमार था, ख बोझ अधिक था, ग पैर में चोट लगी थी, घ धनीराम ने पीटा था। इसका सही उत्तर है ख बोझ अधिक था। प्रश्न पंद्रह, धनीराम ने घोड़े पर गेहूं के बराबर वजन के पत्थर भरकर भार को बराबर कर देने के बाद भी घोड़ा गिरा क्योंकि क भार बराबर नहीं हुआ, ख घोड़ा थक गया था, ग धनीराम बहुत भारी था, घ गेहूं के साथ पत्थर और धनीराम तीनों का भार था। इसका सही उत्तर है घ। प्रश्न सोलह, पाठ के अनुसार धनीराम को कौन सी ठीक युक्ति बताई गई जिससे वह समय पर वापस घर आ सका? क गेहूं के बोरे छोड़ आया, ख गेहूं के भार को आधा आधा बांट दिया, घ धनीराम पैदल आया, घ घोड़े को वहीं छोड़ आया। इसका सही उत्तर है ख गेहूं के भार को आधा आधा बांट दिया। प्रश्न सत्रह, खरीदने व बेचने का काम करने वाले को क्या कहा जाता है? क ठग, ख जमींदार, ग व्यापारी, घ नौकर। इसका सही उत्तर है ग व्यापारी। प्रश्न अठारह, निम्न में से एक शिष्य का पर्यायवाची नहीं है। क चेला, ख गुरु, ग विद्यार्थी, घ छात्र। इसका सही उत्तर है ख गुरु। प्रश्न उन्नीस, सुखराम ने अपने बेटे धनीराम को अनाज लेने मंडी भेजा। यदि आपको भी दवाई लेने को कहा जाता तो आप निम्न में से किस स्थान पर जाते? क सिनेमा घर, ख पुस्तकालय, ग औषधालय, घ शौचालय। इसका सही उत्तर है ग औषधालय। प्रश्न बीस, यदि पत्र डालने के लिए हम डाकघर जाते हैं तो सब्जी खरीदने के लिए मुझे कहाँ जाना चाहिए? क अनाज मंडी, ख बाजार, ग फल विक्रेता के पास, घ सब्जी मंडी। इसका सही उत्तर है घ सब्जी मंडी। प्रश्न इक्कीस, पाठ के अनुसार धनीराम अनाज मंडी में अनाज खरीदने गया था, तो प्रश्न है कि यह निम्न में से किस काल को दर्शाता है? क वर्तमान काल, ख भूतकाल, ग भविष्यत काल, घ इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ख भूतकाल।
प्रश्न बाईस, जिस प्रकार चार राहों का समूह चौराहा कहलाता है, उसी प्रकार नौ रातों के समूह को निम्न में से क्या कहेंगे? क नौ रतन, ख नवरस, ग नवरात्र, घ जगराता। इसका सही उत्तर है ग नवरात्र। प्रश्न तेईस, सात दिनों के समूह को सप्ताह कहते हैं, इसी प्रकार दस वर्षों का समूह इनमें से क्या कहलाएगा? क दशमेश, ख द्विवार्षिक, ग वार्षिक, घ दशक। इसका सही उत्तर है घ दशक। प्रश्न चौबीस, जिस प्रकार तीन भुजाओं का समूह त्रिभुज कहलाता है, उसी प्रकार पांच वट वृक्षों का समूह निम्न में से क्या कहलाएगा? क पंचभुज, ख पंचवृक्ष, ग पंचवटी, घ पंचमणि। इसका सही उत्तर है ग पंचवटी। प्रश्न पच्चीस, जहाँ घोड़े को बांधा जाता है वह इनमें से क्या कहलाता है? क घोड़ा घर, ख अस्तबल, ग अश्वमेध, घ कंदरा। इसका सही उत्तर है ख अस्तबल। प्रश्न छब्बीस, घोड़े की सवारी करने वाले को इनमें से क्या कहा जाता है? क घुड़साल, ख घोड़े वाला, ग घुड़दौड़, घ घुड़सवार। इसका सही उत्तर है घ घुड़सवार। प्रश्न सत्ताईस, बिजली का बिल भरने के लिए इनमें से हमें कहाँ जाना चाहिए? क डाकघर, ख बैंक, ग बिजली कार्यालय, ग एटीएम। इसका सही उत्तर है ग बिजली कार्यालय। तो यहाँ पर हमारे यह पाठ का सार, प्रश्न अभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर पूरे होते हैं। अगली वीडियो में मैं आपको पाठ दस मोबाइल का बोल वाला पाठ का सार, प्रश्न अभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करवाऊंगी। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.